नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे और आपके इस YouTube channel smart tech में। दोस्तों आज के इस video में हम एक ऐसी एआई टेक्नोलॉजी website के बारे में बताने वाले हैं जिस वेबसाइट की मदद से आप जो भी सोचोगे, जो भी आप अपनी पिक्चर में ऐड करना चाहोगे, जिस टाइप की भी अपनी photo अपने सोच के आधार पर अपनी photo बनवाना चाहोगे, वो आपका काम चुटकियों में हो जाएगा। वो भी सिर्फ एक वेबसाइट की मदद से, जो कि यहाँ पर डेस्कटॉप में आपको खुली दिख रही होगी। ये वेबसाइट आपको यहाँ पर आपकी सोच के आधार पर आपके photo में मॉडिफिकेशन या फिर करेक्शन या फिर एडिटिंग या फिर या फिर आपकी सोच अनुसार photo को जनरेट करके देती है। अब यहाँ पर ये वेबसाइट काम किस तरीके से करती है और एक क्या वेबसाइट है जानने के लिए video के साथ अंत तक बने रहिएगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों video की शुरुआत करते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो ये जो वेबसाइट है वो है firefly adobe dot com. यहाँ पर इस वेबसाइट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप डायरेक्ट भी ओपन कर सकोगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके की वेबसाइट आएगी, होम पेज ही ऐसा रहेगा। अब यहाँ पर ये वेबसाइट करती किस तरीके से काम है, तो यहाँ पर देखिए आपको जैसे कि शुरुआत में ही तीन टाइप के ऑप्शन दिख रहे होंगे। जैसे कि पहली इमेज में आ रहा है टेक्स्ट टू इमेज, मतलब कि जो भी जिस भी टाइप की आप इमेज इमेजिन कर रहे हो, जो भी आप सोच रहे हो वो यहाँ पर डाल दीजिए, उसी टाइप की यहाँ पर इमेज आपके सामने आ जाएगी, ठीक है ना। दूसरा यहाँ पर दिया गया है जनरेटिव फील। यहाँ पर पिक्चर में आप हो रहे बदलावों से आप समझ सकते हो। मान लीजिए यहाँ पर आप अपने कपड़े बदलना चाहते हो, किसी और कलर के करना चाहते हो, तो यहाँ पर चेक भी नहीं हो सकेगा और उस टाइप्स के यहाँ पर आपके कपड़े चेंज कर देगा, या फिर बैकग्राउंड चेंज कर देगा, या फिर बैकग्राउंड में कुछ ऐड करना है तो ऐड कर देगा, बैकग्राउंड से कुछ रिमूव करना है तो रिमूव कर देगा, आपके चश्मे उतार देगा, यहाँ पर सब कुछ कर सकता है सेकंड नंबर का जनरेटिव फील वाला ऑप्शन, ठीक है ना। तीसरा है यहाँ पर टेक्स्ट इफेक्ट, मतलब कि यहाँ पर ऐसे ऐसे फॉन्ट में आपको यहाँ पर आपके टेक्स्ट जनरेट करके देगा जैसे फॉन्ट आपको किसी भी कंप्यूटर में देखने को नहीं मिलेगी। एक से बढ़ के एक फॉन्ट में आपको आपका की राइटिंग लिख के दे देगा, ठीक है ना। तो शुरुआत करते हैं यहाँ पर टेक्स्ट टू इमेज। तो यहाँ पर सबसे पहले तो जैसे कि मान लीजिए आपको जो भी टाइप करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम अपनी सोच के आधार पर यहाँ पर किसी की भी एक पिक्चर इमेजिन करेंगे और उसको टाइप करेंगे तो यहाँ पर आती है कि नहीं, जिसके लिए यहाँ पर सबसे पहले तो हम जनरेट के ऑप्शंस पर क्लिक किए देते हैं, ठीक है ना। जैसे ही क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ आ चुका है describe the image you want to generate, ठीक है ना। मतलब कि आप जिस भी टाइप की इमेज चाहते हो उसको यहाँ पर टाइप करें। जैसे कि मैं यहाँ पर चाहता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर इमेजिन किया बिग हैंडीकैप डॉग, तो यहाँ पर मैं जनरेट के बटन पर क्लिक किए देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देखिए क्या आता है यहाँ पर। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर बिग हैंडीकैप डॉग सर्च किया था, तो हैंडीकैप डॉग आ चुके हैं और थोड़े बड़े साइज में भी आए हैं। अब यहाँ पर मान लीजिए आपको ये इमेज पसंद नहीं आई है, तो यहाँ पर आप रिफ्रेश के बटन पर क्लिक कर सकते हो, आपके लिए नई इमेजेस आ जाएंगी, ठीक है ना। देखिए आपके लिए कुछ इस तरीके की इमेज आ चुकी हैं। अब मान लीजिए आपको ये इमेज पसंद नहीं आ रही है, आप चाहते हो कि थोड़ा जो व्यू है photo का वो थोड़ा दूर से दिखे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए विजुअल यहाँ पर दिया गया है, तो आप इसको घटा बढ़ा सकते हो, तो जिस आधार पर यहाँ पर फोटो सर्च होंगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं दोबारा से रिफ्रेश के बटन पर क्लिक किए देता हूँ। आपको राइट साइड में यहाँ पर ऑप्शंस दिख रहे होंगे, तो इन ऑप्शंस का इस्तेमाल करके भी आप अपने हिसाब से फोटो को जनरेट कर सकते हो। देखिए थोड़ा सा दूर से विजुअल दिखने लगा है। अब मान लीजिए यहाँ पर आपको ए भी पसंद नहीं आ रहा है, आप चाहते हो डॉग के साथ कोई कैट भी आ जाए साथ में, तो यहाँ पर हम यहाँ पर कोमा लगा देंगे और सी ए टी कैट भी साथ में लिख देंगे। तो देखिए यहाँ पर अब कैट भी आ चुकी है साथ में, यहाँ पर बिल्ली डॉग दोनों ही चीज़ें यहाँ पर आ चुकी हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कि एक और किसी जानवर को हम ऐड करते हैं, तो अब हम यहाँ पर वुमेन टाइप किए देते हैं। तो देखो अब यहाँ पर कुछ इस तरीके की इमेज आ चुकी है। तो यहाँ पर अब ये आपकी सोच पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह की फ़ोटो इमेजिन कर रहे हो, किस तरह की फ़ोटो चाहते हो, उसी आधार पर आप अपना डिस्क्लेमर लिख सकते हो और यहाँ पर फ़ोटो सर्च कर सकते हो। बाकी अगर आप बैकग्राउंड वगैरह पसंद नहीं आ रहा है तो यहाँ पर राइट साइड में आपको ऑप्शन, बहुत सारे ऐसे ऑप्शन मिल जाते हैं जिनका आप उपयोग करके यहाँ पर अपनी फ़ोटो को अपनी सोच के आधार पर बदल सकते हो, ठीक है ना। अब आते हैं दोबारा से इसी वेबसाइट के होम पेज पर, हम देखते हैं और अदर ऑप्शंस को। सेकंड ऑप्शन आ जाता है जनरेटिव फील्ड। तो यहाँ पर हम आ सेकंड ऑप्शन के बटन पर क्लिक किए देते हैं, जनरेट के बटन पर। अब यहाँ पर हम किसी भी अपनी एक फोटो को अपलोड करते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हमने गणेश जी की फ़ोटो ऐड कर ली है। अब मान लीजिए यहाँ पर मुझे कुछ ऐड करना है, तो यहाँ पर ऐड का प्लस का सिंबल दिया गया है, सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब मान लीजिए यहाँ पर हमें कुछ ऐड करना है, तो सिंपली ऐड का यहाँ पर सिंबल दिया गया है। सिंपली यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली जो आ, एरिया हमने ब्लर कर दिया है, यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया है, उस पर क्या करें, इंसर्ट में यहाँ इंसर्ट पर ही हमें सेलेक्ट रहने देना है और यहाँ पर जो डिस्क्लेमर बॉक्स खुल रहा है उसमें आपको टाइप कर देना है आ, क्लॉक, क्लॉक मतलब कि घड़ी। तो यहाँ पर क्लॉक लिखकर हम सर्च किए देते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर किस तरह की घड़ी हमें देखने को मिलती है। तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक घड़ी आ चुकी है और यहाँ पर कोई ये नहीं कह सकता कि ये घड़ी नकली है या फिर ये डुप्लीकेट है या फिर ये पिक्चर में थी नहीं, एडिट करके लगाई गई, कोई भी चेक नहीं कर सकता। अब यहाँ पर आपको आ, कई ऐसे ऑप्शन दिख रहे होंगे कि आप इस टाइप की घड़ी चाहते हो, इस टाइप की घड़ी आप मोर पर करोगे तो और भी कई तरीके की घड़ी आ जाएंगी। तो यहाँ पर हम सिंपली इसे कैंसिल किए देते हैं और यहाँ पर अब यहाँ पर अब एक किसी चीज़ को हम एडिट करके देखते हैं, ठीक है ना, किसी चीज़ को रिमूव करके देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें यहाँ पर ये जो पर्दा पीछे का दिख रहा है उस पर्दे को रिमूव करना है, तो सबसे पहले तो रिमूव का बटन सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इस पर्दे को सिलेक्ट किए लेते हैं, ठीक है ना। अब देखते हैं रिमूव होता है कि नहीं, तो हम रिमूव के बटन पर क्लिक किए देते हैं।
तो देखिए यहाँ पर बाकायदा रिमूव हो चुका है हमारा पर्दे वाला बैकग्राउंड। यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी चेक नहीं कर सकता। अब एग्जांपल के लिए एक और चीज़ रिमूव करके देखते हैं। देखिए यहाँ पर आ, कोई व्यक्ति खड़ा है, आ, फोटो खड़ी है, दरअसल यहाँ पर फोटो चिपकी हुई है। तो यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट किए लेते हैं रिमूव की मदद से, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट किए लेते हैं और देखते हैं किस तरीके से रिमूव करके देती है ये इमेज हमें ये वेबसाइट। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पर रिमूव किया गया है। यहाँ पर तो घास भी नहीं थी, लेकिन इस एआई वेबसाइट में यहाँ पर इमेजिन करके इस वेबसाइट ने घास भी उगा दी है अपने अनुसार कि यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह का चेक ना कर सके। तो आप देख सकते हो कितनी बेहतरीन एडिटिंग की है। अब यहाँ पर हम मान लीजिए किसी चीज़ को इंसर्ट करना चाहते हैं, ठीक है ना। एक और चीज़ मैं आपको इंसर्ट करके बताता हूँ, जैसे कि जैसे कि हम यहाँ पर इंसर्ट करते हैं घड़ी। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं इस ब्रश के टूल को थोड़ा सा छोटा किए देता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर देखिए गणेश जी के हाथों पर यहाँ पर सिलेक्ट किए लेता हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर टाइप किए देता हूँ। टाइप अब मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है वॉच। अब मैं जनरेट के बटन पर क्लिक किए देता हूँ। अब देखते हैं यहाँ पर वॉच आती है या फिर नहीं गणेश जी के हाथ में। तो यहाँ पर ये वाली वॉच लगभग सही बैठ रही है, तो यहाँ पर इसी वॉच को छोड़ देते हैं। अब मान लीजिए इसको आपको डाउनलोड करना है तो ऊपर के बटन दिया गया है डाउनलोड का, जिस पर आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो विथ वाटर मार्क, ठीक है ना। अब ये तो हो गई नॉर्मल सी वेबसाइट। अब आते हैं दोबारा से वापस इसी वेबसाइट पर आते हैं थर्ड ऑप्शन पर कि थर्ड ऑप्शन क्या कमाल करके देता है। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन आता है टैक्स इफेक्ट का। तो यहाँ पर टैक्स इफेक्ट में मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी सुविधा अनुसार जितने भी अच्छे तरीके के टैक्स यहाँ पर जनरेट करना चाहो कर सकते हो। उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपको इस वेबसाइट में कई ऐसे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, एआई टूल ऐसे देखने को मिल जाएंगे जिन टूलों की मदद से आप एक बेहतरीन इमेज क्रिएट कर सकते हो अपनी सोच के आधार पर। बस ये निर्भर करता है आपकी सोच पर कि आप कितना सोच सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूं कि ये वेबसाइट आपकी हिंदी नहीं समझेगा, तो इसीलिए इंग्लिश में ही टाइप करें। अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है तो आप गूगल ट्रांसलेट का सहारा ले सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की इस वीडियो में बताई गई एआई वेबसाइट के बारे में जो डिटेल है वो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलें, साथ ही साथ दिए गए instagram id को भी फॉलो करें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।